हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज का अगला कॉमिक विशेषांक KAALSARPA YOG। संजय गुप्ता पेश करते हैं KAALSARPA YOG। विशालगढ़ पर मंडराया खूंखार नरभक्षी शेर का आतंक। शेर आ गया, भागो! मुझे देखकर पता नहीं ये लोग भागने क्यों लगते। अरे अगर एक आध को खा भी लूंगा तो कौन सा इन पर पहाड़ टूट पड़ेगा। इनका पेट तो रोटी से भर जाता है, मेरा तो बोटी से ही भरेगा ना। कर, बाकी तो भाग गए, चलो ये लंगड़ा ही सही। काश भगवान ने सब इंसानों को लंगड़ा ही बनाया होता। शेर उसे घसीट ले गया, मगर बिना टंगड़ी का मानव खाने में ना तो मुझे मज़ा आएगा, टंगड़ी मतलब लेग पीस, और ना मेरी बीवी बच्चों को। पिताजी आ गए। अजी ये कैसे उठा लाए? ये तो पुतला है, इसके शरीर में तो भूसा भरा है। ओ, तभी तो मैं कहूँ कि यह आदमी चीखा या चिल्लाया क्यों नहीं। वहाँ भागने के चक्कर में मैंने भी ध्यान नहीं दिया। आदमियों ने आज अपना आदमी बचाने की अच्छी चाल चली थी। नरभक्षी शेर का मामला था, घबराए लोग राजा विक्रम सिंह के दरबार में जा पहुंचे। महाराज हुण फिर अप्पा दी की हो। एक किसान ने सारी बातें कह सुनाई। तब महाराज, इस बार तो हमने शेर को धोखा देने के लिए लंगड़े बुत को खड़ा कर दिया था, ताकि शेर यही समझे कि लंगड़ा होने के कारण वो भाग नहीं सका है और आसानी से हाथ लग गया है, मगर हर बार यह चाल कामयाब नहीं होगी। बांकेलाल वो नंगी तलवार है जो हर समय राजा विक्रम सिंह के सर पर लटकी रहती है। बेटा बांके, नरभक्षी शेर भूखा होगा, अगर किसी प्रकार तू महाराज को उसके शिकार के लिए उकसा दे तो गुस्साया शेर महाराज का काम तमाम कर सकता है। विक्रम सिंह की मौत की कल्पना की खुशी से बांकेलाल ये भी भूल गया कि वो कहाँ बैठा है। वो मारा। बांकेलाल जी, शेर अभी मारा नहीं गया है, बल्कि मारा जाना है। लगता है बांकेलाल ने सपने में ही शेर को मार डाला है। बांकेलाल ने सभी फरियादियों को संकट के अंत का आश्वासन देकर वापस भेजा। तब सेनापति जंगल जाएगा? जाऊंगा। शेर पकड़कर लाएगा? लाऊंगा। लेकिन अगर कोई पहले उसे जाकर मार दे तो? डरेगा तो नहीं? मतलब ही नहीं उठता। जब मैं पैदा होने वाला था तब डरी तो मेरी माँ थी। उसी डर से मैं छः माह पहले जंगल में ही पैदा हो गया था। तब कहते हैं कि एक शेरनी ने आकर मुझे दूध पिलाया था, तभी तो मैं बड़ा होकर सेनापति बना और बहादुरी के बड़े बड़े काम किए। आप बस हुक्म दीजिए, मैं शेर तो शेर, उसके पूरे खानदान को जिंदा ही आपके सामने ला खड़ा करूंगा, और वो भी बिना पिंजरे के। तुम तो मरवाने वाले काम कर रहे हो सेनापति। महाराज, लगता है भविष्यवाणी सच होने का समय आ गया है। कैसी भविष्यवाणी बांकेलाल? महाराज, सुबह ही मुझे ये भविष्यवाणी हुई थी कि सिंह सिम्हा योग चल रहा है, अगर आज आप किसी सिंह को मार दें तो उससे विशालगढ़ को बहुत लाभ होगा, इसलिए मैं चाहता हूं कि उस नरभक्षी शेर को आप स्वयं मारें। तो फिर ठीक है बांकेलाल, शेर मारने मैं ही जाऊंगा, मगर तुम भी मेरे साथ चलोगे।
साथ ना जाने का बांकेलाल का कोई बहाना ना चला। बांकेलाल को भी साथ चलने की हामी भरनी ही पड़ी। प्रवण मंत्री, व्यवस्था करो। जो आज्ञा महाराज। बेड़ा गर्क, राजा अकेला चला जाता तो ठीक रहता। जहाँ मानव होते हैं वहां पर दानवों के हमले होते ही रहते हैं। मेरी पत्नी बड़ी भयंकर काल KAALSARPA योग से पीड़ित है। इस योग के कारण पति के प्राण संकट में पड़ते हैं और वो अपनी जान से हाथ धो बैठता है। अगर मैंने इस KAALSARPA योग को ना हटाया तो मेरी मृत्यु निश्चित है। इस योग को हटाने के लिए कुछ पुण्य कर्म करने होते हैं। मानवों का पाप कर्म दानवों के पुण्य कर्म होते हैं। यानी जिन कार्यों को मानव पाप कहते हैं वह समझते हैं, उन कार्यों को दानव पुण्य कहते वह समझते हैं। मानवों के लिए हत्या महापाप है, मगर दानवों के लिए महापुण्य। अगर मैं इक्कीस ऋषियों को मार दूं तो इसका पुण्य सीधी सीधा बड़ी भयंकरा को लगेगा और उसका KAALSARPA योग कट जाएगा। ता फिर होड़ तुआडा की होऊ? कौन है तू दुष्ट? हमारा यज्ञ क्यों खराब कर दिया? मैंने तुझे शा मैं तुझे शाप दे दूंगा नीच पापी। तुम मुझे शाप दो, मैं तुम्हें सांप दूंगा, वो भी अत्यंत जहरीला। छापूं, सांप से बचकर कहाँ जाओगे? भागो, ये तो हमें मारने पर तुला है। सांप देखकर मेरी धोती आगे से गीली और पीछे से पीली हो गई है। ऋषि मार तुम्हारे प्राण लेकर रहेगा। हमें इसके हाथों किसी भी सूरत में नहीं मरना है। कटाक! ये हमें छोड़ता नजर तो नहीं आ रहा, अब क्या करें? हमारे प्राणों की रक्षा करना राजा का कर्तव्य है। सीधे महल में राजा के पास चलो। मगर राजा तक पहुंचने से पहले राक्षस हम तक पहुंच गया पहुंच जाएगा। ऋषि तिलिस्माचार, तू काहे का तिलिस्माचार है? कुछ करता क्यों नहीं? यज्ञ के समय तिलिस्मी शक्तियों का आह्वान करना वर्जित होता है, किंतु मैं भागने के लिए हवाई घोड़ों का आह्वान कर सकता हूँ। ऋषि मार हवाई घोड़ों का पीछा नहीं कर पाया। हम जब तक इनकी पीठ पर सवार हैं, तिकट तिकट करते रहना बहुत ज़रूरी है। तिकट तिकट। एक घोड़ा मेरे लिए भी छोड़ दो निगोड़ों। चलो कोई बात नहीं, तू नहीं और सही, और नहीं तो कोई और सही। मुझे तो इक्कीस ऋषियों से मतलब है, वो चाहे कोई भी हो। विक्रम सिंह बांकेलाल के साथ शेर मारने के लिए महल से निकल ही पड़े थे कि ठहरिए महाराज, तनिक ठहरिए। अरे ये हवा में कैसे उड़ रहे हैं? हम हवाई घोड़ों पर सवार थे। कृपया बताएं कि ही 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 के बाद वो क्यों कर रहे हैं? महाराज हमें फांसी पर चढ़ा दो। आप महान हैं। नहीं, नहीं चढ़ा सकता। कह रहे हैं तो चढ़ा देना। महाराज हमारे से तलवार से कलम करते। आप ज्ञानी हैं, नहीं कर सकता। कह रहे हैं तो कलम कर देना मोटे, क्यों समय खोटी कर रहा है? महाराज हमें हाथी के पांव तले कुचलवा दे। आप भगवान के दूत हैं, नहीं कुचलवा सकता। अपने पांव तले कुचल डाल।
महाराज कुछ भी करें, हमें अपने हाथों मरवा दें। किंतु आखिर बात क्या है? महाराज, ऋषियों का अस्तित्व संकट में जंगल में आया है भयंकर राक्षस ऋषि मार। वो इक्कीस ऋषियों का, का अंत करना चाहता है ताकि उसकी पत्नी पर लगा काल सर्पा योग हट जाए। उसका अंत बहुत आवश्यक है। इस समय कचालू योग चल रहा है। अगर हम किसी राक्षस के हाथों मारे गए तो सीधे नर्क को जाएँगे, अन्यथा सीधे स्वर्ग को। ओ, किंतु इस समय तो हम एक अति भयंकर नरभक्षी सिंह का अंत करने जा रहे हैं। उससे पूरे विशालगढ़ को लाभ होगा। वो देखो, प्रजा कितनी परेशान खड़ी है। फिर जो पहले आया उसकी समस्या का समाधान प्रथमता होगा। महाराज ठीक कहते हैं, यही राज्य का नियम भी है। चलो बाकेलाल, हम पहले नरभक्षी सिंह का अंत करेंगे। सेनापति, तू तो चल। क्षमा करें ऋषिवर, जब तक महाराज लौट नहीं आते मैं कहीं नहीं जा सकता। हमें अपने प्राण बचाने का जुगाड़ स्वयं ही करना होगा। इनको शाप क्यों नहीं दिया ऋषि? देखा नहीं, सब हाथ जोड़कर विनती कर रहे थे। जो व्यक्ति हाथ जोड़कर खड़ा हो उसे शाप देंगे तो पाप हमें ही लगेगा। तो अब हम क्या करें? ऋषि मस्तिका मस्तिष्क मस्तिष्क ऋषि मस्तिष्काचार्य के पास चलते हैं। उनके पास अवश्य इस समस्या का कोई समाधान होगा। ऋषि मस्तिष्काचार्य ने दिया उचित सुझाव। भाई देखो, ऋषि मारने ठानी है तो मारेगा ज़रूर, लेकिन वो मारेगा तब जब इन्हें हम ऋषि दिखाई देंगे। जब हम उन्हें दिखाई नहीं पड़ेंगे तो वो हमारा क्या बिगाड़ लेगा। किंतु ऐसी कौन सी विधि है जिससे हम अदृश्य हो जाएँगे? ऋषि खालाचार्य के पास विभिन्न पशुओं की खालें उत्पन्न करने की शक्ति है। तुम लोग उनकी शरण में जाओ और उनसे खालें मांग कर पहन लो, और एक खाल मुझे भी भिजवा देना। ओ, ये तो अति उत्तम उपाय है। प्राण सांसद पे पड़े थे। सभी ऋषि तुरंत ही ऋषि खालाचार्य की शरण में जा पहुंचे। हुण अप्पा दी की हो तुसी फिक्र ना करो, अप्पा तुआडे वास्ते कुछ कर देंगे। खाले पैदा करने के लिए खालू मंत्र पढ़ना होगा, मगर खालू मंत्र तभी सक्रिय होता है जब खालू देव की बगल के बालों से बनी धूप का धुआँ दिया जाए। मैं ये धूप हमेशा अपने पास रखता हूँ। खालू देव अतिशीघ्र प्रकट हो गए। खालू देव, कृपया ऋषियों की समस्या का निवारण करें। अवश्य पुत्र खालाचार्य, जब तक ये धूप सुलग रही है तब तक जितनी खालें चाहिए मैं तुम्हें दूंगा। जिसको जो खाल पसंद भाए वो उसे पहन ले। ये खालें बाकी ऋषियों में भी बांट दो, क्योंकि संकट तो सभी ऋषियों पर मंडरा रहा है। वाह! बांकेलाल और विक्रम सिंह के शिकार विक्रम सिंह सिंह के शिकार के लिए तैयार थे। महाराज, शेर बहुत ही चुस्त और सजग प्राणी होता है। आप अपना बाण धनुष पर तैयार रखिएगा ताकि जैसे ही शेर दिखाई पड़े उसे तुरंत मारा जा सके। तुम फिक्र मत करो बाकेलाल, मैं भी चौकन्ना हूँ। अब आपको रथ से उतरना होगा महाराज, क्योंकि रथ चलता रहा तो घोड़ों की टापों के सर से शेर सामने नहीं आएगा। अच्छा महाराज, मैं जरा रथ को महल के पिछवाड़े छिपाकर तब अभी आता हूँ, तब तक आप शेर मारें। ठहरो बाकेलाल, मेरे मस्तिष्क में एक तरकीब कौंधी है। तुम पहले नीचे उतरो, फिर बताता हूँ। बाकेलाल, तुम मेरे आगे आगे चलो। शेर तुम्हारी गंध पाकर जैसे ही तुम पर झपटने की चेष्टा करेगा, मैं बाण चलाकर उसका काम तमाम कर दूंगा।
बांकेलाल को राजा का कहना मानना ही पड़ा। अगर तीर से पहले शेर का बाण चल गया तो? बांकेलाल ने नाम ही लिया था कि शेर आ गया। महाराज, तीर चलाइए जल्दी। शेर आदमी की तरह कैसे करा रहा है? मैं आदमी हूँ। अरे, भेड़ की खाल में भेड़िया तो सुना था, मगर शेर की खाल में ऋषि आज पहली बार देखा है। ये बाण लगने से परलोक सिधार गया। इसमें आपका कोई दोष नहीं है महाराज, भूल इसी की थी। इसे शेर की खाल पहनकर घूमना नहीं चाहिए था। महाराज, एक और शेर जल्दी से बाण चलाइए। ये भी शेर की खाल में ऋषि निकला। कमाल है। तभी महाराज दो शेर एक साथ। खचाक खचाक आ, आ। राजा विक्रम सिंह भी एक कुशल शिकारी था। दोनों बाण एकदम निशाने पर लगे थे। ये दोनों भी ऋषि निकले। मेरे हाथों चार निरपराध ऋषि मारे गए। आप व्यथित ना हो महाराज, गेहूँ के साथ घुन तो पिसता ही है। हम शेरों को मारना बंद भी तो नहीं कर सकते। हो सकता है जिसे हम छोड़ दें वही वह नरभक्षी सिंह हो। ये तो बहुत अच्छा हो रहा है। मोटा निरपराध ऋषियों को मारकर पाप का भागी बन रहा है। जब ऋषि इसे कोई शाप देंगे तब आएगा मजा। फिलहाल तो आ गया एक और शेर। महाराज बाण चलाइए, हो ना हो यही है वो नरभक्षी सिंह। विक्रम सिंह का निशाना चूकने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। खचाक ये भी ऋषि निकला। आखिर ये हो क्या रहा है बांकेलाल? आपका बेड़ा गर्क हो रहा है महाराज। आखिर ऋषि शेरों की खालें पहने क्यों घूम रहे हैं, ये मैं कैसे बता सकता हूँ महाराज? किंतु अब मैं ये पता चले बिना शेर नहीं मारूँगा कि वो वाकई शेर है भी या नहीं। इसका सबसे अच्छा तरीका तो ये है कि इस बार जब शेर आए तो आप पास जाकर उसका मुखौटा हटाकर देख लें कि वो शेर है या ऋषि। पास जाने के स्थान पर शेर से भी शेर से पूछ भी तो सकते हैं। अगर तुम शेर की खाल में ऋषि हो तो मैं बताऊँ, अन्यथा मैं बाण चला दूंगा। महाराज, इसे आपकी भाषा समझ में नहीं आई। यह असली शेर ही है, बाण चलाइए। एक शेर और आ गया महाराज, आप उससे पूछ लीजिए कि वो शेर है अथवा नहीं। मुझे पेड़ के पास ही रहना चाहिए ताकि अवसर पड़ने पर प्राण बचाने के लिए मैं पेड़ पर चढ़ सकूं। अरे ऋषि था तो बोला क्यों नहीं? मेरी बोलती तो ऋषि मार दानव को देखकर बंद हो गई थी। किंतु मुझे प्रसन्नता है कि मैं दानव के नहीं आपके हाथों मरा, इसलिए तो हम एक एक करके आपके सामने आ रहे थे। राजा के बच्चे, तो इन ऋषियों के प्राण तू हर रहा है, जबकि हरने थे मुझे। अब मेरी समझ में आया कि सभी ऋषि अचानक वन में वन में से कहाँ चले गए। कमबख्त शेर की काल में छुपकर मुझे ही धोखा देने में लगे थे। अब इस शेर का शिकार मैं करूंगा। महाराज, इसे रोकिए। अगर इसने शेर की खाल में छिपे ऋषि को मार दिया तो ऋषि नरक चला जाएगा और इसका पाप और शाप आपको ही लगेगा।
जैसे ही मुच्छड़ राक्षस को ललकारेगा तो पहले से ही राजा से चिढ़ा हुआ और क्रोधित राक्षस पहले मोटे को ही ठिकाने लगाएगा और इस प्रकार राजा के मरते ही विशालगढ़ का राजा मैं बनूँगा। मगर इससे पहले कि राजा विक्रम सिंह बाण धनुष की प्रत्यंचा पर चढ़ा पाते ऋषि, शेर ऋषि मार पर झपट पड़ा। ओह, शेर की काल पहनकर चूहा मुझ पर झपट रहा है। चलो, इतनी ढूंढ मचाने के बाद एक ऋषि तो हाथ लगा। खचाक! शेर खटक के प्रहार से बच ना सका। किंतु शेर की मृत्यु के साथ ही, अरे ये क्या, मेरे हाथ मेरे शरीर से अलग कैसे हो गए? मरते समय शेर के मुँह से मानव जैसी चीख क्यों नहीं निकली? इसके मुँह से खाल तो हटी नहीं रही महाराज, ये तो असली शेर है। ओ, इसके मुँह पर लगा रक्त देखते ही हमें यह बात समझ जानी चाहिए थी। ये बात तो मेरे समझने की थी। आ, अरे मेरी टांगें भी मेरा साथ छोड़ गई। आ, धड़ाम। राक्षस भैये, तेरी ऐसी दुर्गति क्यों हो रही है? मेरी पत्नी को लगे KAALSARPA योग के कारण मैं समय रहते इक्कीस ऋषियों का वध करके उस पर लगे काल सर्पा योग का निवारण नहीं कर पाया। उससे पहले ही ऐसे सिंह ने मुझ पर आक्रमण कर दिया जिसने मानव चख रखे थे। मेरे हाथों ऐसे सिंह की मृत्यु से मेरी पत्नी बड़ी भयंकरा पर लगा काल सर्पा और भी प्रबल हो उठना था। उसी KAALSARPA योग के कारण मेरी मृत्यु हो रही है। उड़ चलदा की हो। इसका तो सिर भी कट गया। और सबसे बुरा यह हुआ कि नरभक्षी शेर भी मारा गया। राक्षस ऋषि मार का धड़ भी गायब होते ही, महाराज, हम उन ऋषियों की आत्माएँ हैं जिन्हें आपके हाथों मृत्यु पाकर स्वर्ग की प्राप्ति हुई है। किंतु आप सबकी हत्याओं का पाप मुझे सीधे नरक का भागी बनाएगा। नहीं राजा, वास्तव में हमारी मृत्यु के समय का हमें पता था, इसलिए ही हम मोक्ष यज्ञ कर रहे थे ताकि किसी दुष्टात्मा के हाथों न मरे। हमारी मृत्यु से तुम्हें कोई पाप नहीं लगेगा, हम यही बताने आए थे। और राजा विक्रम सिंह, हम तुझे कुछ देना चाहते हैं। इस कटोरी में क्या है? ये नौस पीटे कहीं मुच्छड़ को अमृत तो नहीं दे रहे? राजा, इसमें पाप व कष्टनाक व पापड़ी की चटनी है। तो फिर मैं इसे नहीं खाने दूँगा। इसे तुम स्वयं ग्रहण करना राजा। अगर कोई दूसरा भूल से भी इसको खा लेगा या तुम्हें खाने से रोकेगा तो वो तुरंत कुत्ता बन जाएगा। जब तुम महल लौटोगे तो राह में चंदू कुमार का घर पड़ेगा। चंदू की चाची भी उसके साथ ही उसके घर में रहती है। उसने हमारी बहुत सेवा की है। हम चाहते हैं थोड़ा पुण्य उसे भी मिले। चंदू की चाची से चांदी का चम्मच लेकर चंदू के चाचा के सामने चांदनी रात में चारपाई पर बैठकर चांदी की कटोरी में चंद छंद पढ़कर चंदगी नाम के अखाड़े का नाम लेकर, चंद छंद मतलब थोड़े दोहे, चाँद की ओर देखकर गंजे की चाँद मतलब गंजे की टांट का स्मरण करके तुम पापड़ी की ये चटनी चाटना, तुम्हारे सभी कष्ट दूर होंगे। अच्छा तो हुण अपा चलते हैंगे। जयकारा पौना वाली दा, बोल सांचे दरबार की जय। नीमाई मेरी सुचियां जोता वाली माता तेरी सदाई जय। चलो बाके, चंदू कुमार के घर चलो। बेड़ा गर्क, पासे सभी उलट गए बाके की चाल के। लेकिन ये काल सर्पा योग तो बड़े काम की चीज़ है। ऋषि मार की पत्नी को लगा तो ऋषि मार कुछ किए बिना ही मारा गया। अगर रानी स्वर्णलता को काल सर्पा योग लग जाए तो मोटा मेरे बिना किसी प्रयत्न व षड्यंत्र के ही मारा जाएगा। बाकेलाल भूल गया कि विक्रम सिंह भी रथ में बैठा है। वो मारा। बाकेलाल, क्या हुआ, तुम खुशी से क्यों उछल पड़े? वो वो महाराज राक्षस ऋषि मार जो मारा गया। मोटे कहीं के, किंतु फिर तुम वहां क्यों नहीं उछले? वो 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 मैं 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 ये सोचकर प्रसन्न उठा कि अब ऋषि प्रसन्न होकर आपको अवश्य आपकी व राज्य की भलाई का वरदान देंगे। महाराज, चंदू का घर आ गया है, अब आप भीतर जाएं और जैसा ऋषियों की आत्माओं ने कहा था वैसा करें। महाराज, उस रात बाकेलाल को नींद नहीं आई। काल सर्पा योग लगता कैसे है? जब तक मुझे यह पता ना लग जाए तब तक मुझे चैन नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक काल सर्पा योग ही ऐसा योग है जिसमें मुझे कोई षड्यंत्र बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और जब मैं षड्यंत्र रचूंगा ही नहीं तो उसके विफल होने का भय भी नहीं रहेगा और मोटा मरे ही मरेगा। ओह, इस पुस्तक में काल सर्पा योग के बारे में कुछ लिखा है, मगर धत तेरे की, इसमें यह तो लिखा ही नहीं कि काल सर्पा योग किसी को लगता कैसे है। परेशान बाके चेतक पर सवार हुआ और महल से निकल पड़ा। ए, अबे इतनी रात को कहाँ जा रहा है? काल सर्पा योग के विषय में मुझे कोई पंडित, पुरोहित या ऋषि मुनि बता सकता है, और मैं ये जानने के लिए सुबह होने की प्रतीक्षा नहीं कर सकता। किसी पंडित या पुरोहित से पता करने में भविष्य में पोल खुलने का खतरा है, इसलिए मुझे जंगल में जाकर किसी ऋषि को ही ढूंढना होगा। अरे रे चेतक, तुझे क्या हुआ? पिछली टांगों पर क्यों खड़ा हो रहा है? सामने राक्षसी खड़ी दिखाई नहीं दे रही क्या? मैं तो पिछली टांगों पर भी खड़ा हूँ, तू तो अपने टांगों पर खड़ा ही नहीं रहता। बाके, मुझे वापस घुमा, लगाम ढीली छोड़, मारेगा ये तो राक्षसी है। मेरा नाम बड़ी भयंकरा है, मैं ऋषि मार की पत्नी हूँ, जिसकी मृत्यु का जिम्मेदार तू और तेरा राजा है। अब तुम दोनों एक एक करके मेरे हाथों बड़े कष्टों के साथ मरोगे। मूर्ख मानव, सॉरी, ठहरो राक्षसी बहन, देखो मैं तुझे बहन कहा है। बहन का कर्तव्य होता है भाई की रक्षा करना। अबे यह कर्तव्य बहन का नहीं भाई का होता है।
मूर्ख मानव, कोई भी भाई अपने जीजा जी की मौत का कारण नहीं बनता। तू मेरे, तू मेरा भाई नहीं हो सकता, ना ही मैंने तुझे कभी राखी बांधी है। बाकेलाल ने तुरंत एक बेल तोड़ी और तो ये लो राखी राखी बाँध दो और मुझे अपना भाई बना लो। फिर मैं तुम्हें बताऊँगा कि तुम्हारे पति की मृत्यु में मेरा कोई हाथ नहीं था। उसकी मृत्यु का जिम्मेदार था केवल राजा विक्रम सिंह। क्या सच? लेकिन मैं तेरी बात पर विश्वास कैसे करूँ? मैं अपने घोड़े के सिर की कसम खाता हूँ और सब जानते हैं कि बाकेलाल कभी झूठी चीज़ें नहीं खाता। ये तो मेरी झूठी कसम खा गया, थोड़ा पानी क्यों? तब ठीक है बाकेलाल, मैं तुझे राखी बांधकर भाई बना लेती हूँ। चलो, जान तो बच गई। बाप रे। किंतु जान तभी बख्शूँगी जब तू राजा विक्रम सिंह की लाश से मेरा परिचय करवाएगा, वरना पहले तो मैं तेरी ये कलाई काटूँगी जिस पर राखी बंधी है, फिर काटूँगी तेरा सिर। मैं तो सात जन्मों से राजा विक्रम सिंह के खून का प्यासा हूँ बहन भयंकरा। तो फिर अपने घोड़े के सिर पर हाथ रखकर यह सौगंध खा कि अपने जीजा जी की हत्या का बदला राजा विक्रम सिंह से अवश्य लेगा। मैं सौगंध खाता हूँ। फिर खा गया कमबख्त। सौगंध तो तुमने खा ली, अब मुझे बताओ कि तुम राजा विक्रम सिंह को किस प्रकार खत्म करोगे? उसकी पत्नी का काल सर्पा योग लगाकर। किंतु अड़चन यह है कि मुझे ये बात नहीं मालूम कि KAALSARPA योग किसी पर किस प्रकार से लगाया जा सकता है। ये तो तुम्हें मैं बता सकती हूँ और इस काम में मैं तुम्हारी पूरी पूरी मदद भी कर सकती हूँ। अगर ये बात है तो फिर जल्दी बताओ। तुमसे ज़्यादा जल्दी तो मुझे है। जब तक मैं तुम्हारे जीजा जी की मौत का बदला नहीं ले लूँगी मुझे चैन नहीं पड़ेगा। बाकेलाल, KAALSARPA योग पाप और पुण्य पर आधारित है। ये लोग पति या पत्नी में से, ये योग पति या पत्नी में से किसी पर लगता है। पति पर लगता है तो पत्नी की मृत्यु होती है, पत्नी पर लगता है तो पति पति की मृत्यु होती है। इस जन्म में यदि पति पाप करता है तो अगले जन्म में उसकी पत्नी पर यह योग लगता है, और इसी प्रकार अगर पत्नी इस जन्म में खटकर्म करती है तो अगले जन्म में उसके पति को काल सर्पा डसता है। कहने का तात्पर्य यह है कि बाके भाई कि जो इस जन्म में पापी है वो अगले जन्म में काल सर्पा का शिकार होता है। काल सर्पा का निवास समुद्र में है। अपनी पत्नी रानी पंचपति के शाप के कारण मैं कई सौ वर्षों से समुद्र में रहने पर विवश हूँ। मैं अपनी इच्छा से बाहर नहीं जा सकता जब तक कि कोई अन्य ताकत मुझे बाहर निकलने पर विवश न करे। देवताओं और राक्षसों ने मंदराचल पर्वत और शेषनाग की मदद से समुद्र में मंथन आरंभ किया। जोर लगा के आई जा, खचर खचर खचर, सारा जोर तो हम लगा रहे हैं समुद्र मंथन में, जो कुछ भी निकलेगा वो हमारा होगा। समुद्र मंथन के कारण काल सर्पा का सिंहासन डोल उठा। ओह, समुद्र का पानी गोल गोल घूम रहा है, कभी दाईं ओर तो कभी बाईं ओर, खचर खचर। शायद समुद्र में कोई तूफान आया है महाराज। गोल गोल घूमती लहरें बड़ी तेजी से मुझे सतह की ओर ले जा रही हैं।
राक्षस जाति काल सर्प का शिकार भी उसी समय हुई थी जब देवताओं ने मंथन में निकला अमृत छल से आपस में बांट लिया था। बड़े दिनों बाद आज़ादी की सांस मिली है। इसकी तो छाया भी बड़ी कष्टकारी है। ये तो काल सर्पा है। हम देवताओं को घबराने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि हमने अमृत चखा हुआ है। इसका हम पर कोई प्रभाव नहीं होगा। किंतु राक्षसों के अलावा पृथ्वी पर रहने वाले मानव भी इसके प्रभाव की चपेट में आ सकते हैं। इसे वापस समुद्र में फेंको। देवताओं ने मंदराचल पर्वत को उल्टा घुमाकर काल सर्पा को वापस तल में पहुंचा दिया। अरे अरे, मुझे भी बाहर आने दो, मैं भी कसूर, मैं की कसूर कितना हुण अपा दी की हो। बांकेलाल, तब से कालसर्पा बाहर आने को छटपटा रहा है। हम कालसर्पा को मंथन द्वारा बाहर निकालेंगे तो वो हम पर प्रसन्न हो जाएगा। फिर हम जिस जगह पर कहेंगे वो उस पर लग जाएगा। वो सब तो ठीक है, किंतु तुम मुझे कहाँ लेकर जा रही हो? मैं तुम्हें मंदराचल पर्वत के पास लाई हूँ। इसी पर्वत से देवताओं और राक्षसों ने भी मंथन किया था, किंतु मंदराचल को मंथन के लिए तुम्हें स्वयं ही मनाना पड़ेगा। मंदराचल पर्वत पहले ही बोल उठा, अगर तुम शेषनाग को मना लो तो मुझे कोई आपत्ति नहीं, क्योंकि मुझे मदानी म, मथानी मतलब जिससे दही को चलाकर रस्सी बनाते हैं, शेषनाग का प्रयोग रस्सी की तरह करना बहुत आवश्यक होता है। शेषनाग कहाँ पर मिलेगा? उस पर भगवान विष्णु निंद्रा मगन होते हैं, यानी कि उसका मिलना असंभव है। इसका अर्थ यह हुआ कि हम समुद्र मंथन नहीं कर सकते। मगर तुमने तो बड़े विश्वास के साथ ये बात कही थी कि तुम समुद्र मंथन में मेरी मदद करोगी। इनका कोई भरोसा नहीं, कहीं ये मुझे ही लट्टू बनाकर समुद्र में ना घुमा दें। तुम मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें मंदराचल के दूर के रिश्तेदार मदराचल के पास ले चलती हूँ। वो हमारी मदद अवश्य करेगा, किंतु शेषनाग की ज़रूरत तो वहाँ पर भी पड़ेगी। अगर हम शेषनाग को ही ला सकते होते तो फिर मंदराचल द्वारा ही मंथन हो सकता था। फिक्र मत करो, मंदराचल पर्वत की तलहटी से होकर मदरा की नदी बहती है, जो दारू के नाम से संसार भर में प्रसिद्ध है। दारू के असर से मदराचल पर्वत और आसपास के वृक्ष व वनस्पति इत्यादि हमेशा झूमते रहते हैं। झूम बराबर झूम शराब। ऐ मदराचल पर्वत, मुझे तेरी मदद की ज़रूरत है। ही नहीं तो फिर अपा डकी हो। अपनी शरण में आए शरणार्थियों को कभी भी निराश नहीं करता। बोल, तुझे क्या चाहिए? मैं बवाल समुद्र में मंथन करना चाहता हूँ और ये तुम्हारी मदद के बिना संभव नहीं हो सकता। विशाल काय मंदराचल तुरंत अपना रूप परिवर्तित करके बांकेलाल के साथ चल पड़ा। बस इतनी सी बात, तो फिर चलो, मैं तुम्हारे साथ बवाल समुद्र की ओर चलता हूँ। पर्वत समझकर मुझे कोई कहीं चलने को नहीं कहता। आज मैं तुमसे बहुत पसंद हूँ। वाह। मदराचल मदरा के नशे में झूमता हुआ बवाल समुद्र में उतर गया। झूम बराबर झूम मदराचल।
मदरा के नशे में जब ये समुद्र के पानी में झूमेगा और घूमेगा तो स्वयं ही जल मंथन आरंभ हो जाएगा और पर्वत को घुमाने के लिए शेषनाग की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। समुद्र में प्रवेश के साथ मदराचल पुनः विशालकाय पर्वत में बदल गया। देखो, समुद्र में मंथन आरंभ हो गया है। अरे ये कौन लोग बाहर आ रहे हैं? हम सात बेसुरे हैं, सुरों के सौतेले भाई। सातों सुर कई वर्षों से पृथ्वी पर अपना राज कायम रखे हुए हैं, मगर अब हम भी आज़ाद हो गए हैं। अब हम भी करेंगे राज। गाइस, गाने का तो आपको पता है, मैं गाने नहीं गा सकता क्योंकि यूट्यूब में भी एक कॉपीराइट मार सकता है। ये सब मिलकर तो हमारे कानों के पर्दे हिला देंगे। बांकेलाल, ये सब केवल तुम्हारा आदेश मानेंगे क्योंकि ये मंथन तुम्हारे ही आदेश पर शुरू हुआ है। इन्हें यहाँ से विदा करो। ठहरो ठहरो, तुम तो बेसुरे हो, सुर में क्यों गा रहे हो? हम बेसुरे सुर में गा ही नहीं सकते। तुम यहाँ से सीधे हिमालय पर जाओ और वहाँ जाकर बेसुरे रागों का अभ्यास करो। ठीक है, अब हम पूरी तरह बेसुरे होने के बाद ही वापस लौटेंगे। बेसुरों के जाने के बाद, अरे अब ये कौन बाहर आ रहा है? ये तो समुद्री घोड़ा है। अरे इसका रूप तो परिवर्तित हो गया। हाँ, मैं अपने रूप परिवर्तित करता रहता हूँ क्योंकि मैं फरेब हूँ। ओ, तू भी हिमालय पर जा और अपने अंदर छल कपट मक्कारी धोखा इत्यादि जैसे गुण भी पैदा कर, फिर मानवों की बस्ती में जाना। इस काम में तो कई बरस लगेंगे, लेकिन अब जाना तो पड़ेगा ही। अब देखें क्या निकलता है। तू कौन है भाई? मैं हरामखोर हूँ। तू भी हिमालय पर जा क्योंकि विशालगढ़ में अभी मैं अकेले ही काफ़ी हूँ। ठीक है, तब तक मैं अपने अंदर चालाकियाँ, पैंतरे, चोर बाजारी, सीना जोरी, काला बाजारी, टोपी और गोली बाजियाँ जैसे गुण पैदा करूँगा। बहन बड़ी भयंकरा, ये काल सर्पा अभी तक बाहर क्यों नहीं आया? आएगा, शीघ्र ही आएगा। लो, काल सर्पा बाहर आ गया। मैं हूँ काल सर्पा। मंदराचल को और मंथन करने से रोकना होगा। ही ही, तो इस बार मुझे तुम्हारे कारण मिली है आज़ादी। मैं तुमसे प्रसन्न हूँ। सैकड़ों वर्षों से मैं रानी पंचपति से प्रतिशोध लेना चाहता था, किंतु बिना आज़ादी के यह संभव नहीं था। पंचपति की सात जन्मों का वरदान मिला हुआ है, वो इसी पृथ्वी पर पुनः पैदा हुई होगी। अब यह संभव होगा कि मैं पंचपति को ढूंढकर उससे प्रतिशोध लूँ। मगर काल सर्पा अप्पा की हो, मैं तुम्हारी इच्छा अवश्य पूर्ण करूंगा। कपड़े के लट्ठे थे चक दे फट्टे। बांकेलाल, ये KAALSARPA योग है, जिस पर लगाना हो उसे पानी में घोलकर पिला देना, तेरा काम हो जाएगा। फर्म मारा। अब मैं जाता हूँ रानी पंचपति की खोज में। रानी पंचपति खुद तेरा की होगा। बांकेलाल, मैं मंदराचल को वापस छोड़ आई। ये देखो, ये KAALSARPA योग है। इसे रानी स्वर्णलता को घोलकर पिलाते ही वो KAALSARPA योग से ग्रसित हो जाएगी और फिर मुच्छड़ मोटे मनुष्य राजा विक्रम सिंह को कोई नहीं बचा सकेगा। वाह, अब तुम तुरंत अपने घोड़े पर सवार होकर विशालगढ़ जाओ और KAALSARPA योग अपनी रानी स्वर्णलता को घोलकर पिला दो। अपने कर्मों से मुझे तो दोनों ही राक्षस लग रहे हैं।
बाकेलाल चाहता था कि अब चेतक उड़कर विशालगढ़ पहुंच जाए। चल चेतक, जल्दी चल। या टिकट टिकट टिकट। मैं स्वयं ही वहां पहुंचकर राजा विक्रम सिंह की मृत्यु का तमाशा देखूंगी। सुबह होते ही रानी स्वर्णलता को दासी जी ने जो पानी दिया था वो बाकेलाल ने ही उसे दिया था। कट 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 कट, बन गया काम। रानी काल सर्पा योग से ग्रसित जल पी गई। इसी के साथ रानी के कंठ से जोरदार चीख निकली, आ महाराज! क्या हुआ, क्या हुआ? लगता है काल सर्पा का असर महारानी पर होने लगा है। महाराज, मेरे माथे पर भयंकर जलन हो रही है। वहां तो बिंदिया लगी है, मैं बिंदिया उतार देता हूँ। हाँ, अब जलन खत्म हो गई। आह, अब क्या हुआ? मेरी मांग में भयंकर पीड़ा हो रही है महाराज। मांग में तो सिंदूर है, मैं इसे पहुंच देता हूँ। हाँ, पीड़ा खत्म हो गई। ओ, अब समझा। कालसर्पा योग रानी को लगते ही उसकी सुहाग की निशानियों से कष्ट देने लगी, क्योंकि सुहाग तो अब रहेगा नहीं। मोटे ने सिंदूर पहुंचकर अच्छा ही किया। आ, अब क्या हुआ रानी? मेरा दम घुट रहा है। गले में पहना मंगलसूत्र गले को जकड़ रहा है, मैं उसे उतार देता हूँ। हाँ, अब पीड़ा दूर हो गई। अच्छा ही है, मोटा अपने हाथों से इसे विधवा बना जाए। आ, बिछुआ काट रहा है। मैं बिछुआ उतार देता हूँ। तभी राजन, ये क्या किया? हुड़ तेरा की होगा। मैंने क्या किया? मगर इससे पहले कि राजगुरु टपकाचार कुछ कह पाते, वहां गूंज उठी एक भयंकर हंसी। कौन हंस रहा है? सामने क्यों नहीं आता? यह अवश्य यमदूत होगा जो मोटे के प्राण हरने आया है। फो मारा। राजा विक्रम सिंह के प्रश्न के प्रत्युत्तर में वहां हूं प्रकट हुआ काल सर्पा। हा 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 हा, रानी पंचपति, मुझे पहचाना? कल मैं था तेरे पूर्व जन्म का पति और आज मैं हूं तेरा काल। रानी पंचपति, किंतु ये तो मेरी रानी स्वर्णलता है। ये तो काल सर्पा है, ये यहाँ क्यों आ गया? आज ये तेरी पत्नी स्वर्णलता है, किंतु कल ये मेरी पत्नी थी। मेरे अलावा इसके चार पति और भी थे। उसने इसने अपने ही उन्हीं पतियों के साथ मिलकर मुझे समुद्र में फिकवा दिया था। दुष्ट, मैं तुझे पहचान गया, तू काल सर्पा है। तूने मुझे नहीं पहचाना, मैं ऋषि मात जन्माचार हूँ। रानी पंचपति को पांच पतियों का वरदान मैंने ही दिया था, किंतु तूने राक्षस जाति का होते हुए मानव रूप धरकर धोखे से रानी से विवाह रचाया था। इसी बात का पता चलते ही रानी और इसके चारों पतियों ने मिलकर तुझे समुद्र में फिकवा दिया था, जहां से तू बिना किसी मदद के कभी बाहर नहीं आ सकता था। दुष्ट, तू बाहर कैसे आ गया? मुझे बाकेलाल नाम के युवक में बाहर निकाला है। अरे बाकेलाल, तू भी तो यहीं है। मैंने तुझे KAALSARPA योग दिया था, तूने वो पानी में मिलाकर किसे पिलाया? इसने तो मुझे जल पिलाया था। क्या? ओ, इसने तुम पर काल सर्पा योग लगा दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप तेरे पति की मृत्यु अवश्य होगी।
हे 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 हे। तेरे पति राजा विक्रम सिंह की मृत्यु तुझ पर लगे काल सर्पा योग के कारण होगी और तेरी मृत्यु होगी मेरे खड़क से। ओ, इसलिए सभी सुहागजन मुझे काटने को दौड़ रहे थे। दुष्ट बाकेलाल, आस्तीन के सांप। मारा गया तू बाकेलाल। लेकिन तभी आ, इसे क्या हुआ? खटक काल सर्पा के हाथ से छूटा और खड़क ने एक ही झटके से काल सर्पा का सिर धड़ से जुदा कर दिया। उड़बादी की हो। ये सब क्या हो रहा है ऋषिवर? बाकेलाल का गला छोड़ दे महारानी जी, क्योंकि बाकेलाल के कारण न सिर्फ़ महाराज के व आपके ही प्राण बचे हैं, बल्कि इस दुष्ट को भी अपने प्राणों से हाथ धोना पड़ा है। किंतु बाकेलाल ने तो कालसर्पा को आज़ाद किया है और मुझे KAALSARPA योग भी लगाया है ताकि महाराज की मृत्यु हो जाए। महाराज की नहीं, आपके पति की, जो कि कालसर्पा था। कालसर्पा उसी योग के कारण मारा गया। क्यों बाकेलाल? बाकी बातें तुम ही बता दो। जी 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 हाँ महारानी जी, मुझे भगवान शंकर ने भविष्यवाणी कर दी थी कि अगर मैंने तुरंत ही कालसर्पा के अंत का जुगाड़ नहीं किया तो वो मुझे भस्म कर देंगे। किंतु रानी का पति तो मैं भी था, फिर मुझ पर KAALSARPA योग का मृत्युकारी प्रभाव क्यों नहीं पड़ा? वो इसलिए क्योंकि रानी के सभी सुहागचंद स्वयं ही अपने हाथों से उसके शरीर से अलग करके तुमने अनजाने में ही अपनी पत्नी का त्याग कर दिया था। और अगर बाकेला रानी पर KAALSARPA योग ना लगाता तो आप ऐसा कभी ना करते, और रानी पर लगे KAALSARPA योग के कारण आप भी मारे जाते। और वैसे भी आपने पाप व कष्टनाशक चंदू की चटनी खाई हुई थी। बेड़ा गर्क सत्यानाश। बाकी थोबड़ा ऐथे करी, एक पप्पी देई, शाबाश मेरे पुत्रा। बेड़ा गर्क, अगर मुझे पता होता कि पंचपति रानी स्वर्णलता ही है तो मैं क्यों उसे KAALSARPA योग का जल पिलाता। महाराज जल्दी आइए, ये देखिए चेतक ने दुलत्तियां मार मार कर एक राक्षसी को मार डाला। ओह, ये तो मेरी बहन बड़ी भयंकर है बेचारी। शाबाश, चेतक को बोरा भरकर चना खिलाओ। आखिर सब्र की भी कोई सीमा होती है। तभी वहां समुद्र देवता प्रकट हुए। बाकेलाल, बेसुरे फरेब और हरामखोर जैसे दुष्ट प्राणियों को समुद्र से समुद्र मंथन के द्वारा निकालकर तुमने समुद्र की गंदगी को साफ कर दिया। इसी बात पर मैं तुमसे प्रसन्न हूँ और मैं तुम्हें बोरा भर के हीरे मोती देता हूँ। बाकी तुम इतने कीमती रत्नों का क्या करोगे? ये सभी रत्न खजाने में जमा करवा दो, इन्हें राज्य की भलाई में खर्च किया जाएगा। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बाकेलाल सीरीज के अगले कॉमिक विशेषांक कलंक चोटी में। तब तक के लिए धन्यवाद।